नमस्ते मेरा नाम राकेश है और मैं जर्मनी के फ्रैंकफर्ट इस शहर में हूँ आज छे दिन के बाद बाहर निकला हूँ और मेरे जैसे कई सारे लोग है जो आज काफी दिनों के बाद बाहर निकले हैं इसका मतलब यह नहीं है कि यह लोग डरपोक है लेकिन जब तक अपन प्रैंट नहीं सकता जापर मैं बहुत यंग हूँ हमारी आटेंपरेचर बहुत जादा है तो यह सेम गलती की फैल नहीं सकता यह सेम गलती जो है दो हपते पहले इकली ने की थी पैंन ने की थी और फिर जर्मनी ने की थी क्यूंकि इनका काउंट अगर आप देखे त्री में आज यह पहुंच चुके है उन्नेस तारीक केवल चार दिन में यहां के कैसे जो है पंदरा हजार के आसपास बढ़ चुके है तो प्लीज प्लीज यह गलती आफ मत किजिए हमारे देश में घर पे रही है घर से बाहर मत निकलिये क्योंकि हमारे देश में अगर य इनका जितना पॉपलेशन है उसके कंपारिशन में हॉस्पिटिल और वह बहुत जादा है हमारे देश का पॉपलेशन है 1.3 बिलियन हमारे अगर यह फैलना चालू हो गया तो रोकना मुश्किल हो जाएगा और यार यह लोग जो है यह इतने सोशल है नहीं यह जादा मिलत बहुत सारे सोशल गादर्रिंग करते हैं तो अगर ऐसी स्पीड से हम लोग मिलते रहे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा हमारे देश में और यह भी सोच रहु तो मैं यह तो यंग हूं और मुझे अगर मेरे में आ पहला नहीं गया तो मेरी इमईंटी अच्छी है और पिर लेकिन अगर आपके बॉड़ी में है आपको कुछ हो भी नहीं रहा है छे साथ दिन तक आप उसको लेकर चल रहे हो लेकिन आप जब घर जाओगे तो आपके घर में जो बुजुर्ग है उनको अगर अफेक्ट हो गया तो यार कुछ भी हो सकता है तो बाहर मत निकलिए बहु बहुत आरी चीज़ है यार टीवी देखो मोबाइल बहुत कुछ है और गवर्मेंट अपनी तरफ से जो कर रही है लेकिन जब तक आप लोग घर में नहीं बैठोगे यह रुके गानी और अगर फिर कर्फ्यू वाली सिच्वेशन आनी आ गई जैसे इटली में है तो कर्फ जिसके इतने लोग जादा रिस्पेक्ट करते हैं वो तो घर से बाहर रहे के सारे त्योहार और चोड़के बॉडर पे है तो आपको तो कोई बॉडर पे जाने नहीं बोल रहा है अपने ही घर में रहने बोल रहा है तो प्लीज अपने घर पे रहिए अपना खयाल रखिए और सुरक्षित रही है और जो गलती हमने जो गलती इटली, स्पेन, फरांस, जर्मनी, इंद शोने की वो प्लीज हमारे भारत में मत कीजिए अपना खयाल रखिए जाहिन